Hello friends, this is Vijayraj Pushp and welcome to learner eyes by VRP. तो आइए हम लोग एक बार फिर से आज CDP CTET का जो है उस पर हम लोग विचार करते हैं। और आज का चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर आपके लिए, थिंकिंग एंड learning के बारे में बात करेंगे। इसके पहले भी एक हमने इस चैप्टर को डिस्कशन किया था, लेकिन आज हम उसको और थोड़ा सा डिटेल करने का प्रयास करेंगे। आइए सबसे पहले समझते हैं थिंकिंग एंड learning के बारे में, नहीं या थिंकिंग चैप्टर को हम लोग थोड़ा देर रोक कर और teaching and learning को देखते हैं। सबसे पहले teaching and learning, नहीं टीचिंग, अब समझिए टीचिंग, टीचिंग का अगर हिंदी में देखें तो कहा जाता है शिक्षण, नहीं। और सिंपल सी बात समझिएगा, जो हमारा जो शिक्षण की प्रक्रिया शुरू होती है वह कौन शुरू करेगा, तो इसकी जो शुरुआत करता है वह कौन करेगा, शिक्षक करेगा। यानी जो आपका शिक्षण प्रक्रिया है उसकी जो शुरुआत होती है वह कहाँ, शिक्षक के माध्यम से होगा, यही ना आपका करेगा। और दूसरी बात, अगर हम बोले कि शिक्षण, शिक्षण जो होता है जनरली अगर उसका हम बेसिक शुरुआत करें तो वो कहाँ से शुरू होगा, जो आपकी शिक्षण प्रक्रिया होती है वो आपके घर परिवार से भी शुरू हो जाती है। ऐसे तो शिक्षक शुरू करता ही है, लेकिन इसकी प्रक्रिया की शुरुआत न केवल विद्यालय में होती है हमारे शिक्षण की, बल्कि इसकी शुरुआत परिवार में भी होती है। और परिवार में भी मौखिक रूप से जो हम लोगों का शिक्षण प्रक्रिया शुरुआत करती है वह कौन करती है, हमारी माँ करती है, यही ना हम लोगों का है। तो शिक्षण का मतलब क्या है, शिक-, अ, शिक्षण का मतलब है किसी को, अ, टीचिंग कराना, पढ़ाना। और पढ़ाने की प्रक्रिया तो कहीं भी हो सकती है, नहीं, लेकिन एक सिस्टमेटिक ढंग से जो होती है हमारे विद्यालय से होती है, नहीं। आप जानते भी है कि वैसे भी जो शिक्षण होता है इसमें जनरली क्या होता है, शिक्षक जो होते हैं एक मार्गदर्शक के रूप में कह सकते हैं, फैसिलिटेटर के रूप में या सुविधादाता के रूप में काम करते हैं, और उसी के माध्यम से बच्चे क्या करते हैं, वह सीखते रहते हैं। तो पहली बात कि टीचिंग का जो काम करेगा वह कौन शुरुआत करेगा, शिक्षक करेगा। अब शिक्षक तो कोई हो सकता है, आपकी माँ भी हो सकते हैं, आस पड़ोस के लोग भी हो सकते हैं, आपसे अधिक जानकार व्यक्ति भी हो सकते हैं, नहीं। लेकिन अब दूसरी बात पर अगर हम बात करें, लर्निंग के बात करें, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, अधिगम, या हम लोग इसी को सीखना बोलते हैं। अच्छा, अब जनरली ऐसे तो जनरली बताया जाता है कि दोनों एक ही चीज है, लेकिन होता नहीं, दोनों क्या है, अलग चीज होती है। जैसे सीखना जो होता है एक सहज प्रक्रिया है, नहीं, और उसके बाद हम इसको वास्तविक भी कह दे तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर हम जन्मजात कह दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि सीखने की प्रक्रिया तो जन्मजात मिल जाती है, जैसे हम लोग का जन्म होता है हम लोग सीखते रहते हैं। लेकिन क्या यह सीखने की जो सहज प्रक्रिया है, जन्मजात प्रक्रिया, वास्तविक प्रक्रिया है, क्या इसमें किसी भी प्रकार के प्रयास की जरूरत है?
किसी भी प्रयास की जरूरत नहीं। कहीं जाने की जरूरत है क्या? आप हर जगह सीखते रहते हैं। नहीं, इसका मतलब है कि जो सीखना होता है वह एक कैसी प्रक्रिया होती है? उद्देश्यहीन प्रक्रिया होती है। इसका कोई उद्देश्य होता है क्या? दूसरी बात, यह प्रयासहीन भी होती है, इसमें किसी भी प्रयास की जरूरत नहीं है। क्योंकि हम वहां पे है तो वहां पे घटना घटी या कोई चीज हुआ तो हमने सीख लिया। नहीं, उद्देश्यहीन होता है, प्रयासहीन होता है और प्लस इसमें अभ्यास की कोई जरूरत नहीं होती है। लेकिन अधिगम क्या होता है? तो अधिगम कहता है कि अधिगम जो होती है एक प्रयासपूर्ण प्रक्रिया है। प्रयासपूर्ण बोले तो एक प्रयास के माध्यम से आपका उसमें जुटना जरूरी है और प्लस आपका उद्देश्य भी होना जरूरी है। क्या बिना उद्देश्य के आप अधिगम कर सकते हैं? क्या नहीं कर सकते। आपको सीखने के लिए तो प्रयास की जरूरत नहीं है, कहीं भी सीखा जा सकता है, चलते रोड पर भी सीख सकते हैं, घर में भी सीख सकते हैं, लेकिन अधिगम के लिए एक प्रयास होना जरूरी है, एक उद्देश्य। जब तक आपका उद्देश्य नहीं होगा तब तक आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। नहीं, देखिए, अंक आना जाना अलग चीज है। आप 140 लाते, 150 लाते, मायने नहीं रखता है। मायने क्या रखते हैं कि आप किस उद्देश्य से काम कर रहे हैं। क्योंकि आप बिरासी नंबर लाइए, चाहे 120 नंबर लाइए, चाहे 130 नंबर लाइए, ये तो अलग की प्रक्रिया है। क्योंकि आपने जितना ज़्यादा कंसेप्ट को समझा उस अनुसार से आपका नंबर आता है। लेकिन क्या हम किसी भी व्यक्ति के अधिगम का हम अंक के माध्यम से, ग्रेड के माध्यम से, रैंकिंग के माध्यम से क्या हम उसका अंदाजा लगा सकते हैं कि यह व्यक्ति कितने प्रतिभाशाली है? नहीं लगा सकते हैं। नहीं। दूसरी बात, प्रतिभाशाली की बात अगर हमने लाया तो प्रतिभाशाली सृजनशील हो सकता है कि नहीं हो सकता है? लेकिन क्या जरूरी है कि सभी सृजनशील बच्चा प्रतिभाशाली हो? बिल्कुल जरूरी नहीं है। तो ये सारा चीज छोड़िए। प्लस अगर हम लोग तो जानते हैं कि अधिगम में कभी भी हमें तुलनात्मक नहीं करना चाहिए, तुलनात्मक नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? क्या हम कभी भी तुलना करके किसी को अधिगम करा सकते हैं कि दो बच्चा है तो देखो वह बच्चा लाता है तुम्हारा नब्बे नंबर, तुम लाते हो तीस नंबर, तो ये क्या करेगा? दोनों के बीच जो कॉम्पिटिटिव की भावना लाइएगा तो बच्चे को वह उत्साहहीन बनाएगा, उसको हतोत्साहित कर देगा, उत्साहहीन कर देगा, हतोत्साहित करेगा, पीछे खींचेगा, नीचे गिराने का प्रयास करेगा। उसके दिमाग में हमेशा ये रहेगा कि वो उतना नंबर ले आता है, मेरा क्यों नहीं आता। अब देखिए, तो आपको हाँ, आपको तुलना करना है तो करिए, यहाँ पे ऑप्शन देता भी है, लेकिन तुलनात्मक अध्ययन भी करना है तो किससे करना है? स्वयं से करना है, खुद से करना है। और चूंकि CTET की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपकी तो प्रतियोगिता किससे होती है? आपके खुद। यहाँ तो प्रतियोगिता है ना, आपको बिरासी नंबर लाना है, जनरल है तो नब्बे नंबर लाना है, आपको तो अपने से प्रतियोगिता, क्या दूसरे से है कि कटअप होगा, चाहे ये होगा वो होगा, नहीं। तो अगर आपको तुलना करना है तो खुद से करना है, स्वयं से करना है। विद्यार्थी में कभी भी तुलना ना करे। नहीं, गार्जियन तो करते हैं कर देखो बच्चा, उसका बच्चा जो है से इतना पढ़ा भी नहीं, इतना अच्छा से पास कर गया और तुम इतना पढ़े, तुमको होता ही नहीं कुछ। तो क्या करेगा बच्चा के अंदर एक कुंठा उत्पन्न हो जाएगी, एक कुंठा उत्पन्न हो जाएगा।
देखिए, बच्चा फेल और पास होता है तो यह मायने नहीं है पेश, क्योंकि जिंदगी जो बना है वह फेल और पास के लिए नहीं बना है, एक मानवता के लिए बना है, एक संस्कार के लिए बना है, आपको आगे बढ़ाने के लिए बना है। यही ना आपका है शिक्षा का उद्देश्य क्या है? आपका व्यवहार में परिवर्तन। तो अब व्यवहार में परिवर्तन ऐसा नहीं कि आप कुदारी लेके आप सबको तमले चलिए, ये तो नहीं है ना आपकी, ठीक है। तो स्वयं से होनी चाहिए। और उसके बाद समझिएगा, जो अधिगम होता है वह कहीं पे जाकर की जाती है, या तो आप संस्था में जाते हैं या आप किसी विद्यालय में जाते हैं। नहीं, और सीखना क्या होता है, या सीखना जो है या तो कहीं से भी हो सकती है। तो सीखना कैसी प्रक्रिया होगा, औपचारिक होगा कि अनौपचारिक होगा? अनौपचारिक होगा नहीं, लेकिन आपका जो अधिगम होगा क्या होगा? ऐसे सीखना औपचारिक होगा, औपचारिक होगा नहीं, औपचारिक रूप से होगा। और आपके अधिगम की शुरुआत कहां से करते हैं आप लोग? ऐसे तो सीखना परिवार से शुरू होता है, अधिगम की प्रक्रिया जरूर परिवार से हो जाती है, घर परिवार से, लेकिन वास्तविक अधिगम की शुरुआत कहां से होती है? विद्यालय से। और अधिगम में कौन शामिल होता है, अधिगम किसके लिए होता है? अब सीखने की प्रक्रिया कौन करता है? दोनों करता है, शिक्षक भी करते हैं और प्लस बच्चा भी। ऐसा मत समझिएगा, देखो शिक्षण में केवल शिक्षक शामिल होंगे, लेकिन आपके अधिगम में दोनों शामिल होंगे। क्योंकि हम आपको जो नॉलेज दे रहे हैं, जरूरी है कि केवल आप ही इसमें सीख रहे हैं, हम भी आपसे सीखते हैं। नहीं, आप जो डिस्कशन करते हैं, आप अभी जो पढ़ रहे हैं, तो सबका अपना तो विभिन्नताओं से भरा हुआ है पूरा दुनिया। तो हम अगर आपको शिक्षण करा रहे हैं तो वहां पे हम क्या है, एक अधिगम भी कर रहे हैं, हम सीख भी रहे हैं, अपना अनुभव भी ले रहे हैं। नहीं तो याद रखिएगा, कभी-कभी दिया रहता है कि जो अधिगम होता है वह केवल बच्चे के लिए होता है और शिक्षण होता है वह किसके लिए, शिक्षक के लिए। लेकिन नहीं, जो अधिगम की प्रक्रिया होती है वो दोनों के लिए होती है, शिक्षक भी कर सकता है और बच्चे भी कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा। अब एक बात और समझिएगा, कहता है कि टीचिंग जो होता है वो कैसा है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, टीचिंग के बारे में, शिक्षण के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। एक मनोवैज्ञानिक है जिसका नाम है एच सी मॉरिसन। ध्यान दीजिएगा, एच सी मॉरिसन साहब जो है वो कहते हैं कि शिक्षण जो होता है, जो हमारा सीखने की प्रक्रिया होती है, सॉरी ये सिखाने की, तो शिक्षण एक अधिक परिपक्व व्यक्ति, एक अधिक परिपक्व व्यक्तित्व और एक कम परिपक्व परिपक्व व्यक्ति के बीच एक अंतरंग अंतरंग संपर्क है। अब बताइए आप लोग, कहता है शिक्षण क्या है? एक अधिक परिपक्व व्यक्तित्व और एक कम परिपक्व व्यक्ति के बीच एक अंतरंग संपर्क है। इसमें क्या होता है, एक जो होता है से ज्यादा मैच्योर होता है और दूसरा जो होता है कम मैच्योर होता है, क्योंकि आपकी जो परिपक्व अवस्था बनती है, आप बार बार देखते हैं कि यह दो चीजों को मिलाने से बनता है, अवस्था प्लस आपका अनुभव होना चाहिए। तो अब समझ आइए, अवस्था जीन पियाजे के अनुसार आपको चार अवस्थाओं में बांटा गया, आपके जीवन शैली को चार अवस्था में बांटा गया। कौन कौन चार अवस्था है? संवेदी प्रेरक हो जाएगा आपका, नहीं, उसके बाद पूर्व संक्रियात्मक, मूल संक्रियात्मक और औपचारिक संक्रियात्मक, जिसे अमूर्त संक्रियात्मक कहते हैं, नहीं। तो अवस्था आपका, चूंकि आपका जो शिक्षण करा रहा है वो क्या है, वो ज्यादा आपसे परिपक्व है, ज्यादा मैच्योर है आपसे, नहीं। और दूसरी बात, और ये जो होता है, जो आपका बच्चा होता है वो तो कम है, क्योंकि वह किस अवस्था में भी होता है। जनरली अगर प्राइमरी का बच्चा है तो वह जनरली कितना साल का होगा, ग्यारह साल तक का होगा, और ग्यारह साल तक होगा इसका मतलब है कि वो बाल्यावस्था में रहता है। बारह साल से जब वो क्लास सिक्स मिडिल स्कूल में जाता है, माध्यमिक स्कूल में जाता है, किशोरावस्था में जाता है, नहीं, उन्नीस साल तक जो कि अपना हाई स्कूल भी पास कर जाता है, उसका उच्चतर माध्यमिक में जाता है तो किशोरावस्था को लगभग पार कर जाता है, जहां पे कहा जाता है कि बच्चे बिल्कुल मैच्योर हो जाते हैं, नहीं, ग्रेजुएशन करते करते वैसे भी बच्चे मैच्योर हो जाते हैं पूरी तरीके से, नहीं। तो शिक्षण क्या होता है कि एक अधिक, अधिक परिपक्व व्यक्तित्व और एक कम परिपक्व व्यक्ति के बीच का अंतरंग संपर्क होता है। व्यक्तित्व क्या होता है? व्यक्तित्व कहा जाए तो व्यक्तित्व के जो होता है आंतरिक और बहिर्मुखी, आंतरिक और बहिर्मुखी दोनों का विकास अगर सही ढंग से होता है तो हम कहते हैं कि बच्चे का व्यक्तित्व विकास अच्छा। व्यक्तित्व में केवल एक चीज को नहीं, आपके रूप रंग और सुंदरता को ही शामिल नहीं किया जाता, बल्कि आपके बोलने की शैली है, आपके कपड़े पहनने की शैली, आपके आ, कह सकते हैं कि आपका जो क्या कह सकते हैं उसको साफ सफाई या सब कुछ मिलाकर एक बेहतरीन मानव जो बनता है उसको हम लोग कहते हैं व्यक्ति पर्सनालिटी। नहीं, अच्छा व्यक्तित्व व्यक्ति किसको कहते हैं? क्या देखने में सुंदर हो जाना या देखने में खराब हो जाना या अच्छे कपड़े पहन लेने से ही क्या उसका व्यक्तित्व अच्छा कहलाएगा? उसके कभी कभी तो आप देखिएगा जैसे काफी खूबसूरत होती है लड़कियां और जब उसकी आवाज सुनते हैं तो मन करता है क्या करें, नहीं, जैसे आप रानी मुखर्जी का आवाज को सुन लीजिए, नहीं ऐसे तो बहुत सुंदर है लेकिन आवाज सुनेगा तो झरझर आवाज है उसका। तो बहुत सारे चीज है लेकिन खराब नहीं है, वो उतनी बड़ी ना सफल आदमी है। तो तो जनरली कहते हैं व्यक्तित्व के मतलब है कि आप एक कह सकते हैं कि आपको तभी कहा जाएगा कि आपका व्यक्तित्व अच्छा है जब आपके हर तरीके से फिट हो, जिसको स्मार्टनेस आप कहते हैं। हम लोग समाज में स्मार्टनेस का मतलब सुंदरता से लगाते हैं, लेकिन स्मार्टनेस का मतलब क्या होता है? स्मार्टनेस का अर्थ ही होता है कि आप जो है क्या है, एक आ, हर तरीके से एक परिपक्व व्यक्ति हैं, हर तरीके से मैच्योर हैं। लेकिन देखिए हम लोग करते कुछ और हैं, ये कहते कुछ और है और करते कुछ और हैं, नहीं तो इसमें हम मानवता क्या कहता है कि आप सबसे पहले मानव बनिए। और दूसरी बात, एक बात और चीज याद रखिएगा कि हम दूसरे के बारे में जो बातचीत करते हैं उससे अच्छा है कि अपने के बारे में, अपना घर में भी बहन माँ के बारे में नहीं, केवल खुद के बारे में। आप एक ही चीज समझिए, जब आपके मन में किसी के बारे में कुछ आता तो एक चीज समझिए कि आप कहाँ है। जनरली यही चीज सोचना चाहिए हम लोग को कि हम दूसरे के बारे में कहते हैं वो उतना अच्छा उतना खराब है, कोई मतलब नहीं है। आप अपने आप को सोचिए कि मैं कहाँ हूं, हमको दुनिया से तो ज्यादा मतलब नहीं है, क्योंकि हमारा आ, क्या कहते हैं सिमर्शन भी कहते हैं कि शिक्षण करना है तो हमें क्या चाहिए, एक अधिक परिपक्व व्यक्ति से हम लोग को क्या करना चाहिए, व्यक्तित्व। और एक कम परि परिपक्व जो व्यक्ति होते हैं नहीं, उसी से हम लोग क्या करते हैं, अंतरंग संपर्क है। यही तो है, सीखना कहीं भी हो सकता है, अधिगम के लिए उद्देश्य होना। यही मेन टॉपिक है आपका कि अधिगम जो होता है एक उद्देश्यपूर्ण है, जबकि आपका सीखना क्या होता है, उद्देश्यहीन होता है। नहीं तो इसमें प्रयास करना होगा, उसमें प्रयास की जरूरत नहीं होगा, बस एक लाइन है। और जो अधिगम होता है वह अर्जित की जाती कि नहीं की जाती है? अर्जित की जाती है। आप कहां से अर्जित करेंगे? अर्जित कहां से करेंगे? आप अपने वातावरण से, अपने समाज से, अपने आस पड़ोस से, यही ना करेंगे अर्जित, ठीक है। लेकिन शिक्षण कैसी प्रक्रिया कहलाएगी? अगर शिक्षण की हम बात करें तो शिक्षण एक अनुभव नहीं कह सकते, अनुभव परक एक क्या है, प्रक्रिया है। अनुभव परक, आप अनुभव के माध्यम से आपको कितना जानकारी है मायने नहीं रखता है, बल्कि मायने रखता है कि आपको कितना अनुभव है। और अनुभव भी उतना मायने नहीं रखता है जितना आप कितना अभी के समय के अनुसार अपने आप में एक परिवर्तन लाते, यह मायने रखता है। अच्छा, जरूरी है कि कोई 20 साल से पढ़ा रहा है सो अभी नया नया पढ़ाने ऐसे, क्या उसमें कोई अंतर हो? जरूरी नहीं, कभी कभी ये फेल कर जाएगा। हाँ, जरूर है कि 20 साल से जो पढ़ा रहा है अगर वो लगातार अधिगम में लगा हुआ तो बेहतर होगा, नहीं, लेकिन यह भी जरूरी नहीं कि नया जो है वो नहीं कर पाएगा। ऐसे तो अभी CTET का एग्जाम हुआ, क्या 40 साल 50 साल के आदमी निकाल लेगा? जरूरी है कि निकाल लेगा? और क्या एक 18 साल का आदमी निकालता कि नहीं?
नहीं, कोई फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लेता है, कोई सेकेंड में, कोई थर्ड में। क्यों? क्योंकि उसका गाइडलाइन सबसे बड़ा क्या चीज होता है, गाइडलाइन सबसे बड़ा चीज। नहीं, अपने यहाँ इतना रिजल्ट हो जाता है, इसका मतलब क्या है? कुछ नहीं है। हम लोग गाइडलाइन करते कि हाँ वही हम लोग पढ़ रहे हैं जो हम लोगों को पूछा जाता है, बेकार की चीजें नहीं करते। और वैसे भी CTET निकालने के लिए आपको क्या होना चाहिए, आपका जो अधिगम होना चाहिए, पहला तो उद्देश्यपूर्ण, आपके दिमाग में एक ही चीज चलना चाहिए कि हमको CTET क्वालिफाई करना है, केबीएस क्वालिफाई करना है, नहीं उसके बाद हमको एनबीएस निकालना है। इसी तरीके यानी एक व्यवस्था में जाते हैं तो आप उसी में देखिए। दूसरी बात है कि आप अधिगम के माध्यम से बहुत पैसे कमा सकते हैं, लेकिन कब? जब आप एक सेक्टर पर आराम से रहिएगा, एक चीज का अध्ययन करिएगा तब, तभी ना लोग सफल होते हैं। और दूसरी बात, जरूरी नहीं कि आपको गवर्नमेंट जॉब ही मिल जाए, यह मायने नहीं रखता। आप ये ना समझिएगा कि आपको सरकारी नौकरी हो गया तो आप बड़े महान हो गए, नहीं, आपके पास दिमाग कितना है, आप उसका उपयोग कितना करते, यह मायने रखता है। तो अधिगम के बारे में ये है, शिक्षण के बारे में आपने देखा। अब थोड़ा सा और हम बात कर ले शिक्षण के बारे में। कहता है कि शिक्षण को अगर हम एक लाइन में और थोड़ा समअप करें तो हम एक चीज कह सकते हैं कि शिक्षण में होता क्या है। तो इसमें एक व्यक्ति जो होता है, पहले क्या कहा जाता था कि एक व्यक्ति दूसरे को क्या करता है, दूसरे को सिखाता है। शिक्षण में आप क्या करते हैं, एक व्यक्ति जो होते हैं दूसरे को क्या करता है, सिखाता है। यही तो है। आप, आप किसी को कहते हैं कि मैं कुछ सीख रहा हूं तो कैसे सीखते हैं? अब इसके लिए जरूरी नहीं कि कोई व्यक्ति ही आपको सिखाएगा, यह भी जरूरी नहीं कि क्या बिना गुरु का ज्ञान नहीं हो सकता है, एकलव्य को कैसे हो गया। लेकिन क्या है, सबसे पहले आपको शिक्षण के लिए एक चीज का जरूरत होता है कि आपके अंदर लगनशीलता होनी चाहिए। आप जिस पढ़ाई को, जिस विषय को आप शिक्षण करा रहे हैं उसका आपके पास क्या होना चाहिए, एक कैसा होना चाहिए। सबसे पहले आपके पास एक उद्देश्य तो होना ही चाहिए, लेकिन ज्ञान कैसा होना चाहिए, ज्ञान सही एवं नहीं उचित मात्रा में होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको खुद आता नहीं, आप दूसरे को पढ़ाने चले जाते हैं, आपको उस पर ज्ञान भी होना चाहिए। नहीं, प्लस आपको शिक्षण कराने के एक और चीज है, आपको टीएलएम का अच्छे ढंग से प्रयोग करना आना चाहिए। यानी शिक्षण अधिगम, जो शिक्षण अधिगम सामग्री है का उपयोग करना भी आना चाहिए, नहीं का प्रयोग करना भी आना चाहिए।
प्रयोग करना भी आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप शिक्षक तो बन गए लेकिन आप Teaching learning मटेरियल का यूज ही नहीं करते तो फिर वो बेकार हो जाएगा, बोरिंग हो जाएगा, उबाऊ हो जाएगा। नहीं, प्लस एक शिक्षण के लिए क्या होता है, सबसे पहले आप हमेशा किस रूप में रहें, आदर्श रूप में रहना चाहिए आपको। आदर्श रूप में शिक्षण प्रक्रिया अपनाते हैं तो शिक्षण के लिए आपको आदर्श रूप पेश करना है। आप घर पे क्या करते हैं, समाज में क्या करते हैं, देखो समाज का तो असर पड़ेगा, लेकिन आप घर में क्या करते हैं, अपना निजी लाइफ में क्या करते हैं, क्या बच्चे को वहां पे कोई लेना देना है अभी? लेकिन हाँ, उसके सामने जब आते हैं तो आपको आदर्श रूप पेश करना है। दूसरी बात, एक और चीज है, जब आप एक शिक्षण प्रक्रिया में शामिल हुए तो आपको हर चीज देखना पड़ता है। अगर आपका सामाजिक स्तर ठीक नहीं है तो फिर बच्चा आपको क्या करेगा, सीख नहीं पाएगा। क्या सीख पाएगा? आप जो बात बोलेंगे उसको समझेगा वो। तो कहा जाता है कि सबसे पहले शिक्षण प्रक्रिया के लिए एक आदर्श रूप में आना चाहिए और प्लस अपना सब कुछ को एक मेंटेन करके चलना चाहिए। ऐसा ना कि बच्चा के बीच में जाए या खैनी खाने लगे, अब शराब पीने लगे, सिगरेट धूकने लगे, तो बच्चा क्या करेगा? वैल्यू क्या, आपके मुंह पर ही वो भी सिगरेट का धुआं उड़ा देगा क्या? नहीं। तो अपना सबसे बड़ी बात होती है शिक्षण के लिए, क्योंकि शिक्षण आप राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा सहयोग देते तो आप शिक्षक के रूप में देते। इससे बड़ा कोई चीज है? शिक्षक से बड़ा कोई पोस्ट है दुनिया में? कोई पोस्ट नहीं है। जब तक शिक्षक नहीं है तब तक सब अधूरा है। लेकिन अब बात उठती है कि आप कैसे शिक्षक के पास हैं, ये भी मायने रखता है। ध्यान दीजिएगा, आप भी जब शिक्षक बनेंगे, बन ही जाएंगे, तो जब शिक्षक बनेंगे तो देखिएगा आपका जो सब्जेक्ट कमजोर होगा वह बच्चे का भी कमजोर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि याद रखिए, अगर मान लीजिए हम दुकान में जाते हैं जिस प्रकार का कपड़ा प-, खरीदने, तो वहां का जैसा कपड़ा को वैसा ही नाप लीजिएगा। अगर वहां पे बेहतरीन किस्म का आ, कपड़ा रखा हुआ है तो हम उसी में से ना सेलेक्ट करेंगे, और घटिया होगा तो घटिया ही सेलेक्ट करेंगे। उसी तरीके से आप शिक्षण और शिक्षण प्रक्रिया के लिए सबसे बड़ी बात है कि आपको जीवन पर्यंत सीखने की आदत होनी चाहिए। अगर आप में क्षमता नहीं है जीवन भर पढ़ने की, जीवन भर नया चीज सीखने की, तो आप शिक्षक के लायक नहीं, आप बच्चे को अंधकार में डालेंगे। नहीं तो आजकल तो यही हो रहा है। नहीं तो ध्यान रखिएगा। तो ये शिक्षण है, सबसे पहले इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए तो हम फिर बात करते हैं
एक बार और बोलिए तो।
ना। बात ऐसा है ना कि शिक्षण का जो मुख्य कार्य होता है वह अधिगम को प्रभावी बनाना है। किसको?
हम ना कोई।
ध्यान दीजिएगा। तो इस एक बात तो स्पष्ट हो चुका है कि आप जब शिक्षण करते हैं तो शिक्षण का मुख्य जो कार्य होता है, शिक्षण का मुख्य कार्य क्या होता है? तो अधिगम को प्रभावी बनाना है। नहीं, अच्छा आप एक गौर कीजिए यहाँ से, अगर आप चाहते कि शिक्षण प्रभावी हो बनाए तो आप कैसे बनाइएगा? ये भी तो सवाल आता है कि अगर शिक्षण को प्रभावी बनाना होगा तो आप क्या कीजिएगा? अगर प्राथमिक आ, का बच्चा है, प्राथमिक कक्षा का, तो क्या कीजिएगा? प्रिंट समृद्ध माहौल दीजिएगा, वही ना दीजिएगा। तो प्रभावी बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? प्रिंट समृद्ध माहौल या वातावरण देना चाहिए। अच्छा, प्रिंट समृद्ध माहौल का मतलब समझते? प्रिंट समृद्ध माहौल का मतलब होता है जैसे
बच्चे का अनुसार मतलब पूरा पाठ।
नहीं, ये जो कक्षा होना चाहिए ना वो सभी जगह, जैसे अगर अ से अरला तक अ से अनार, आ से आम का लगा होना चाहिए, चार्ट जिसको आप बोलते हैं, प्लस विभिन्न प्रकार की जो कह सकते हैं कि आसपास के जो वातावरण का जो वस्तु सब है वह सब होना चाहिए, पिक्चर होना चाहिए। प्रिंट समृद्ध माहौल का मतलब था पूरा कक्षा में जब बच्चा जाए तो एक बार देखे तो काउंटिंग उसको नजर आ जाए, इंडिया का मैप नजर आ जाए, पेड़ पौधे नजर आ जाए, नहीं आसपास के जो जानवर है वो नजर, ये है प्रिंट समृद्ध माहौल। और और कैसे प्रभावी बनाइएगा बताइए तो? सकारात्मक, सकारात्मक पहल होनी चाहिए। पहल कैसे होनी चाहिए? सकारात्मक, सकारात्मक पहल का मतलब क्या होता है?
रुचि बना रहे।
पहले सुनिएगा तो लिख लीजिएगा। सकारात्मक पहल का मतलब होता है कि आप कक्षा में इस प्रकार की बातों को रखेंगे ताकि कक्षा में बच्चों के बीच द्वंद्व न हो या बच्चे उबाव महसूस न करें। नहीं, और दूसरी बात है कि आप हमेशा बच्चे को प्रोत्साहित करेंगे, अभिप्रेरित करेंगे। नहीं, आप बच्चे को हमेशा क्या करेंगे? अच्छा, मान लीजिए कोई बच्चा आ रहा था गिर गया, या वह पढ़ रहा था किताब और पढ़ते पढ़ते अटक गया, तो क्या कीजिएगा आप? बच्चे को अभिप्रेरित करेंगे। आप एग्जाम्पल देंगे कि अल्बर्ट आइंस्टीन था, उसको स्कूल से निकाल दिया गया, न्यूटन था, उसको भी शिक्षक क्लास से निकाल देता था। न्यूटन जब आविष्कार किया था गुरुत्वाकर्षण का तो लोगों ने खूब हंसा था, पागल कहता था। और आप इस तरीके से बताएंगे कि अगर आप पढ़ रहे हो और बीच में दिक्कतें हो रही है तो आप उस समय नहीं टोकेंगे बच्चे को, बल्कि आप क्या करेंगे, उसको नोट करते रहेंगे और लास्ट में जब बच्चा उसको समाप्त कर देता तो उस समय उसको क्या कीजिएगा, आप बताएंगे कि बच्चा ऐसा ना करके ऐसा करते तो अच्छा होता। कितना अच्छा शब्द हो गया।
अगर सीधा मान लीजिए हम पढ़ा रहे हैं, कोई हमको क्या आकर कहे कि आप केवल लड़कियों को CTET का बैच चलाते हैं, लड़कों का क्यों नहीं चलाते, अच्छा चीज़ नहीं है, आपके लिए अच्छा नहीं होगा, तो सोचो ये तो मेरे लिए क्या है, एक धमकी के जैसा हो गया। लेकिन अगर कोई आकर कहता कि हाँ हमारे समाज में लड़का भी है लड़की भी है और दोनों अगर एक साथ चलेंगे तो हमारे समाज का विकास होगा, हमारे परिवार का विकास होगा, हमारा एक अच्छा नागरिक का निर्माण होगा। अगर आप लड़कियों को तो पढ़ाते ही हैं, साथ साथ अगर आपको लड़का लड़की दोनों को पढ़ाना है तो आप एक साथ ना पढ़ाकर अलग से ही पढ़ाते तो कैसा रहता। जैसे आप बोल देते कैसा रहता है, इसका मतलब सकारात्मक हो जाती है। जैसे आप मम्मी से बोलते हैं, अगर आपको खाने का मतलब है खीर खाने का मन कर रहा है, तो आप क्या कहेगा मम्मी को कि मम्मी आज अगर खीर बनता तो कैसा रहता। जैसे ही बोल देते इसका मतलब है कि आप उसके सामने क्या रख रहे हैं, प्रस्ताव रख रहे हैं। तो आप अभी प्रेरित करेंगे, प्रभावी बनाने का तरीका है। दूसरा और क्या है, आप स्व पहल, बच्चे का क्या होना चाहिए, स्व पहल दीजिएगा। बच्चे को करके सीखने पर जोर देना होगा, करके सीखना पर जोर देना होगा, प्रभावी बना रहे हैं आप अपने शिक्षण को। और क्या कीजिएगा, आप कक्षा में कुछ चुटकुले का प्रयोग कर दीजिए, संगीत का प्रयोग कर दीजिए, नहीं आप यहां तक कि अगर चाहते हो तो कुछ नृत्य करके भी आप बताइए, अगर वैसा पढ़ाई है तो। मान लीजिए कि बच्चे को हमको पढ़ाना है कि मछली जल की रानी है, तो हमको मछली जल की रानी जैसा एक्टिंग भी करना पड़ेगा। नहीं, आपको मान लीजिए विदेशिया के बारे में बताना तो आप विदेशिया जैसा डांस करके दिखा दीजिए। कहने का ये ना कि आप अपने जीवन में क्या करें, पूरी तरीके से आपको उतरना चाहिए। वहां पे ये मत सोचिए कि आप एक शिक्षक हैं, यानी बच्चे जिस तरह से सीख सकते हैं, चाहे वह कोई भी तरीका हो, लेकिन गलत तरीका नहीं। तरीका क्या होना चाहिए, सही होना चाहिए, नहीं सकारात्मक होना चाहिए, वो सारे करना पड़ेगा। अगर बच्चे से चाहते हैं कि बच्चा हमारी आज्ञा का पालन करे, तो आप भी अपने उप दूसरे शिक्षक के साथ कैसा बर्ताव करें, आप अच्छा बर्ताव करें। और क्या है, आप शिक्षण का मुख्य अधिगम को प्रभावी बनाना है, आप अधिगम को प्रभावी बनाना चाहते हैं तो और कैसे बनाइएगा, और बताइए। तो आप क्या करेंगे, एक लोकतांत्रिक व्यवस्था को अपनाएंगे। कैसी व्यवस्था को, लोकतांत्रिक व्यवस्था को लेकर चलेंगे, यानी बच्चे की, बच्चे की जो विचार है, विचार को क्या दीजिएगा, हाँ? विचारों को मान्यता देंगे। नहीं, कोई भी कार्य होता तो उसमें बच्चों से राय लेंगे सबसे पहले, नहीं कि बच्चा अगर ऐसा ना करके ऐसा किया जाए तो कैसा रहेगा, तो बच्चे के विचार को भी मान्यता देंगे। प्लस आप अंतर नहीं करेंगे, अंतर न करें। बच्चों विभिन्नताओं से भरा है, वो अलग-अलग जाति से, अलग-अलग धर्म से है, अलग-अलग संस्कृति से है, अलग-अलग खान पान से, तो आप क्या कीजिएगा, क्या उसके बाद भेदभाव कीजिएगा, क्या अंतर कीजिएगा? तो भेदभाव आप नहीं करेंगे, भेदभाव न करें।
यानी सबको समान दृष्टि से देखना है, चाहे वह सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, राजनीतिक, किसी भी प्रकार से अलग हो, हमें कोई लेना देना नहीं है। एक शिक्षक, और सबसे बड़ा बात जानते हैं कि शिक्षक जो होना चाहिए वह एक राजनीतिक से दूर होना चाहिए, पॉलिटिक्स से दूर होना। शिक्षक का मतलब क्या होता है? शिक्षक का मतलब ही होता है, गुरु का मतलब क्या होता है कि वह सारे बैर को, सारे द्वेष को भुलाकर बच्चे को एक ईश्वर के रूप में उसको स्वीकार करें, ईश्वर का दिया हुआ एक उपहार के रूप में, और अपने मन में किसी भी बच्चे के प्रति बैर न रखे। हाँ, एक समान भाव रखना है आपको, चाहे वह किसी भी प्रकार का क्यों नहीं, क्योंकि बच्चे में किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती। कमी किसमें होती है? अगर मैं आपके बारे में कुछ सोच रहा हूं गलत, तो इसका मतलब कमी कहाँ है? मेरे में कमी, आप में नहीं, क्योंकि मेरे आ, हो सकता है कि मेरे में ही कमी रह गया होगा, नहीं, क्योंकि शिक्षक क्या होता है, एक पौधे की तरह, पौधा को एक जो सींचने वाला होता है, अपनी फसल को सींचने वाला किसान होता है, उसी प्रकार से आप जिस प्रकार से सींचेंगे वैसा बच्चा आएगा, नहीं। और अपवाद तो हर जगह है, उसको तो हम लोग अब समझिए और आप प्रभावी बनाना है आपको शिक्षण का मुख्य अधिगम को प्रभावी, अधिगम को चाहते हो कि एकदम बहुत बेहतरीन बनाए, तो क्या कीजिएगा आप हमेशा क्लास में बच्चों को अवसर देंगे, बच्चे को क्या कीजिएगा, अवसर देना, अवसर देना हर चीज में। आप कोई भी काम करेंगे तो लेक्चर मेथड से नहीं करेंगे, हमेशा कैसे कीजिएगा, सहभागिता पर काम करेंगे। सहभागिता यानी जिसमें सबकी सहभागिता हो, नहीं जैसे कभी-कभी होता है कि बच्चा ज्यादा पढ़ने में तेज रहता है तो टीचर उसी को ज्यादा इज्जत करने लगता है, कमजोर को छोड़ देता है। ऐसा नहीं होना चाहिए, आपके लिए वह भी उतना ही मायने रखता है। हुँ?
हमेशा क्रियाशील
हमेशा हाँ क्रियाशील, बच्चे को हमेशा कैसा बना के रखना है, क्रियाशील।
क्रियाशील।
अच्छा, बच्चा अगर चाहते हो कि प्रभावी बने आपका शिक्षण अधिगम कार्य, तो और क्या कीजिएगा, क्रियाशीलता तो होना चाहिए, उसको दोनों तरीके का शिक्षण आपको कराना होगा, शैक्षिक प्लस सहशैक्षिक दोनों। ऐसा नहीं कि आप बच्चे को केवल किताबी कीड़ा बना दे। किताबी कीड़ा कहने का मतलब क्या होता है जानते हैं? केवल स्कूली ज्ञान न दे, स्कूल के किताबों का ही ज्ञान न दे, उसको कौन सा किताब पढ़ाए, पर्सनालिटी से रिलेटेड पढ़ाइए, सकारात्मक विचार वाला, बड़े लोग कैसे आप सोचते हैं, छोटे लोग कैसे सोचते हैं, नहीं उच्च वर्ग के लोग क्या सोचते हैं, हम लोग क्या सोचते हैं नीच वर्ग के, ये सारा चीज से रिलेटेड किताब जो होती है कभी-कभी मोटिवेशनल, अभिप्रेरणात्मक किताब भी उसको पढ़ने के लिए। जैसे हम लोग के समाज में क्या करता है, लोग केवल किताबी ज्ञान देता है, पचवा में पढ़ रहे तो वही पढ़ो, आगे से किताब नहीं। जबकि बच्चे को चुटकुले का, कहानी का किताब हो गया, संगीत का किताब हो गया, कविता हो गया, सारा एक कह सकते कि ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं, यानी आपको बच्चे के सभी क्षेत्र, छह आयाम होते हैं, छह आयाम आपका चाहे शारीरिक विकास हो, संज्ञानात्मक हो, नहीं आपका मानसिक विकास हो या आपका कौन सा संवेगात्मक हो, सामाजिक विकास हो, चारित्रिक हो, नैतिक हो या भाषाई विकास हो, सबको आपको लेकर चलना है, किसी एक पर नहीं काम करना है। तो आपको वर्ग में तो देना ही है शिक्षा, और प्लस आपको कहाँ ले जाना है बच्चे को, बच्चे को स्कूल के बाहर भी सहशैक्षिक भी ज्ञान देना है आपको। तो इतना चीज है आपको प्रभावी बना, और प्रभावी बनाने का तरीका हो सकते हैं। जब आप किसी भी बच्चे को ज्ञान दे रहे होते हैं तो ज्यादा को, कोशिश कीजिए कि बच्चे के कैसा होना चाहिए, रुचि के अनुसार होना चाहिए। बच्चे के रुचि देखना पड़ेगा, ठीक है, बच्चे को रुचि के अनुसार कीजिए। बच्चे के जिज्ञासा, जिज्ञासा नहीं, शांत करने वाला होना चाहिए, नहीं, ताकि बच्चे और उत्सुक हो सके। प्लस बच्चा कैसा होना चाहिए, बच्चा जो है तक नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, जिन पियाजे कहते भी है कि बच्चे एक सक्रिय और नन्हे वैज्ञानिक नहीं, सक्रिय खोजकर्ता होते हैं और प्लस नन्हे वैज्ञानिक होते हैं। लेकिन अगर आप उसको डांट देंगे, आपको उसको लाठी के बदौलत पढ़ाना चाहेंगे, छड़ी के बदौलत पढ़ाना चाहेंगे, बच्चे को मान्यता नहीं देंगे, बच्चे को इग्नोर करेंगे नहीं, तो क्या बच्चा कभी भी क्लास में आपको रह पाएगा? तो दूर भागना पड़ेगा। तो सबसे बड़ा जो चीज है कि शिक्षण को अधिगम बनाना है तो आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है बच्चे के रुचि के अनुसार देना, नहीं। और दूसरा जो सबसे पहल होता है अच्छा, सकारात्मक पहल और शैक्षिक सहशैक्षिक दोनों होनी चाहिए। अच्छा बताइए, बच्चा जब उबने लगे, बाई चांस पढ़ते पढ़ते उबने लगे, तब प्रभावी कैसे बनाइएगा? अपने शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया है आपका, उसमें क्या कीजिएगा? तो शिक्षण अधिगम आपका जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है में समय के अनुसार क्या करना पड़ेगा, बदलाव लाना पड़ेगा। अगर बदलाव नहीं लाते तो फिर आप खत्म। और दूसरी बात, आप भी क्या करेंगे, सीखने पर बल देंगे, सीखने पर बल देना। आपके पास अधिगम करने की क्षमता होनी चाहिए, नहीं नए नए चीज। इतना ही नहीं, आप अभी जो नई तकनीक आ रही है, जैसे अभी जो शिक्षा नीति बना है नया, अभी जो हम लोग लेकर चल रहे थे कौन सा, एनसीएफ 2005 लेकर चल रहे थे, नहीं, और आरटी, आरटी 2009 लेकर चल रहे थे। अब अब चूँकि 2021 आ चुका है तो ये आपका 16 साल पुराना और 12 साल पुराना जो है उस समय के लिए बेहतर था, लेकिन अभी के लिए तो उतना नहीं है, क्योंकि अभी टेक्नोलॉजी का जमाना आ चुका है। नहीं तो समय के अनुसार आपको बदलाव करना पड़ेगा। अच्छा, हम सोचे कि पहले जैसा बच्चा रहता था, माता पिता की बात मानता था, नहीं, वो उस प्रकार का ड्रेस लगाता था, क्या अभी वो संभव है? समय के अनुसार सब में चेंजिंग आ रहा है। उस समय अलग बात था, उस समय तो लोग बारहवीं कक्षा तक जाकर भी पैदल ही जाते थे पढ़ने, नहीं, प्लस हाफ पैंट में रहते थे। इसका मतलब क्या अभी का बच्चा रहेगा क्या? नहीं रे, बिना चप्पल के रहते थे लोग। तो समय के अनुसार आपको बदलाव, तो ये सारे बहुत सारे चीज हो सकता है। अगर आप चाहते हैं कि शिक्षण का प्रक्रिया जो है आपका अधिगम जो है उसको प्रभावी बनाए, तो हर उपाय कीजिए अपने तरीके से, नहीं। लेकिन अभी क्या हो चुका है, हम लोग तो अभी ऐसे ऐसे जो है, यानी एक लाइन में कहा जाए तो शिक्षण अधिगम को प्रभावी बनाना है तो आपको शिक्षा व्यवस्था को क्या कर देना पड़ेगा, बाल केंद्रित कर देना पड़ेगा। शिक्षा किसके लिए यह सोचना पड़ेगा। शिक्षा जो है बच्चों के लिए है, बच्चा शिक्षक के लिए, शिक्षा के लिए नहीं है। बच-, शिक्षा बच्चों के लिए है, नहीं बच्चा शिक्षा के लिए, बच्चा शिक्षा के लिए नहीं, शिक्षा बच्चा के लिए। करेक्ट। तो सबसे पहले स्क्रीनशॉट लीजिए, तो हम फिर बात करते हैं।
सर जी।
तो ध्यान दीजिएगा, कहता हफ तथा डंकन के अनुसार, हफ तथा डंकन के अनुसार हम लोग देखते हैं शिक्षण क्या होती है। देखिए जनरली कहता है, ये कहते डंकन महोदय कि शिक्षण जो होती है चार चरणों वाली एक प्रक्रिया है, समझे? चार चरणों वाली एक प्रक्रिया है, यह चार चरणों से होकर गुजरती है। जानते कौन कौन सा है? सबसे पहले हम लोग क्या बनाते हैं, योजना बनाते हैं, प्लानिंग करते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, उसका निर्देशन करते हैं। और तीन नंबर पे हम लोग क्या करते हैं, मापन करते। और चौथा जो होता है वह होता है मूल्यांकन। चौथा क्या होता है, मूल्यांकन होता है, समझे? तो डंकन महोदय कहते हैं कि जो शिक्षण प्रक्रिया होती है चार चरणों में संपन्न होती है। सबसे पहले आप प्लानिंग करते हैं, जब प्लानिंग होती है तो आप एक निर्देशन करते हैं, निर्देश, और उसके बाद मापन कर लेते हैं, और लास्ट में क्या कर लेते हैं, उसका मूल्यांकन कर लेते हैं। अब समझिएगा, कि अब आप जब शिक्षण कराएँगे तो कुछ तो सूत्र होगा, नहीं तो शिक्षण सूत्र देखते हैं, यानी टीचिंग रूल्स क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग जो है शिक्षण कराते कैसे पता है? ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर। नहीं, ये क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। कहता कि पढ़ाने से पहले अध्यापक को प्रश्न करके पता लगा लेना चाहिए। क्या पता लगा लेना चाहिए? कि बच्चों को उस पाठ के प्रति कितना ज्ञान है, और पता करने से अध्यापक को कक्षा का स्तर पता चल जाता है, और ज्ञान पता होने पर बच्चों को वहां तक पढ़ाना जो बच्चे नहीं जानते आसान हो जाता है। यानी सिंपल सा है, ज्ञात से अज्ञात की ओर में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग प्रश्न करके कमी को पता लगा लेते हैं, नहीं कमी को पता लगाते हैं, लगाते हैं और उसके बाद वहां तक हम उसे पढ़ा देते हैं, बात खत्म हो गया। तो सबसे पहले क्या करते हैं आप? ज्ञात करते हैं, प्रश्न करके पता लगाते हैं, और पता करने के बाद आप क्या करते हैं? उसका निदान करते हैं। यही ना करते हैं आप लोग। तो पहला मेथड हो गया ये शिक्षण सूत्र का। दूसरा क्या होता है? सरल से कठिन की ओर। ध्यान दीजिए, अब सरल से कठिन की ओर शिक्षण कराते हैं हम लोग। पहले अध्यापक को कैसी रचनाएं प्रस्तुत करनी चाहिए? सरल, बिल्कुल आसान, जिसमें बच्चे क्या हो सके, आसानी से समझ सके। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर स्तर तथा बिल्कुल अंत में मुश्किल मुश्किल रचनाएं प्रस्तुत करनी चाहिए, क्योंकि अगर अध्यापक शुरू में ही कठिन रचनाएं प्रस्तुत करता है तो बच्चों का विश्वास क्या हो जाता है, डगमगा जाता है। यानी सबसे पहले बच्चे को क्या करना चाहिए, पहले सरल रचनाएं प्रस्तुत करनी चाहिए, सरल रचनाएं प्रस्तुत करनी चाहिए। उसके बाद क्या करना चाहिए, थोड़ा सा थोड़ा सा ऊपर का स्तर, और उसके बाद लास्ट में क्या करना चाहिए, लास्ट में मुश्किल रचना है, लास्ट में क्या करना चाहिए, मुश्किल रचनाएं आपको पेश करनी चाहिए। नहीं, सबसे लास्ट में मुश्किल रचनाएं पेश कीजिएगा, क्योंकि अगर मान लीजिए हम ही आपको शुरू किए अभी teaching and learning, और हम एक के बार आपको सूत्र पर ले आते नहीं कि आपको ऐसा नहीं, शिक्षण की जो प्रक्रिया है सो ऐसे विद्यालय में ऐसे करना चाहिए वैसे करना चाहिए, नहीं लास्ट में ये होना चाहिए, तो बच्चा क्या करेगा, पहले ही डर जाएगा। सबसे पहले हम लोगों ने सरल किया कि शिक्षण होता क्या है, शिक्षण में शामिल कौन है, शिक्षण का उद्देश्य क्या है, हम लोग क्यों करते हैं, तो वो सारा जाने के बाद आपके मन में जिज्ञासा, अच्छा शिक्षण मतलब होता है कि जहां पे सिखाया जाता है। कौन सिखाएगा, तो कम ज्ञान के व्यक्ति, व्यक्ति को ज्यादा ज्ञान वाला पढ़ाएगा, एक अनुभवी व्यक्ति अनुभव, अनुभव थोड़ा सा कम है उसको सिखाएगा। यही ना आपने देखा।
अब दूसरी बात होती है कि जो आपका शिक्षण सूत्र होता है वह कैसा होता है, विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। अब कहिए कि ये क्या होता है विशिष्ट से सामान्य की ओर, तो अध्यापक को सबसे पहले पाठ का विशिष्ट रूप प्रस्तुत करना चाहिए। विशिष्ट रूप समझते हैं, विशिष्ट रूप का मतलब होता है कि सबसे पहले पूरा का एक सारांश बताइएगा। सबसे पहले बताइए कि आप पढ़ाने का मकसद क्या है आपका। आप जो पढ़ाते हैं, नहीं ये शिक्षण सूत्र पढ़ा रहे हैं, ये हम अथी नहीं पढ़ा रहे, आगमन निगमन नहीं, ठीक है। तो विशिष्ट से सामान्य की ओर में क्या बताएंगे कि सबसे पहले आप पूरा का एक निचोड़ बताइए। जब निचोड़ बता देते हैं, संक्षेप बता, तो बच्चे में एक जिज्ञासा उत्पन्न होगा। जब जिज्ञासा उत्पन्न होगा तो बच्चा जानना चाहेगा नहीं। और उसके बाद देखते हो जब फिल्म रिलीज होते तो उसके पहले टेलर दी जाती है। क्यों टेलर दी जाती है? टेलर इसीलिए दी जाती है ताकि आप एक संक्षेप में जाने कि आखिर होने वाला क्या है, और अब बच्चा देखेगा तो उसको लगेगा कि अच्छा ऐसा हुआ नहीं अभी तक, ये हो गया। तो आप कविता पढ़ाते तो कैसे पढ़ाइएगा, पहले पूरा कविता का भाव समझाइएगा, उसके बाद लाइन बाय लाइन, शब्द बाय शब्द, एक एक शब्द को, यानी हम कह सकते हैं टॉप टू बॉटम की ओर ना जाकर सबसे पहले क्या करेंगे, बॉटम से टॉप की ओर, पहले छोटी चीज उसके बाद बड़ी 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 करते चले जाएंगे। यानी कह सकते हैं कि आप विश्लेषण करते हैं एक तरीके से। विश्लेषण में क्या होता है, छोटे छोटे टुकड़े में। तो विशिष्ट से सामान्य की ओर का मतलब है कि सबसे पहले आप बच्चे को क्या करेंगे कि पाठ का विशिष्ट रूप प्रस्तुत करना चाहिए, उसके बाद उसका सामान्य रूप प्रस्तुत करना चाहिए, क्योंकि बच्चे विशिष्ट रूप पर ज्यादा ध्यान देते हैं। नहीं, अब अगला चौथा जो इसका शिक्षण सूत्र का रूप है, यानी विशिष्ट सामान्य में हम बता सकते हैं कि पहले का क्या करना चाहिए, पहले हम लोग क्या करेंगे इसमें, पाठ का, पाठ का विशिष्ट रूप एवं बाद में, बाद में क्या कीजिएगा, बाद में सामान्य रूप प्रस्तुत करेंगे, सामान्य रूप प्रस्तुत करें। तो इस चीज को आप क्या रखेगा, पाठ का विशिष्ट रूप एवं बाद में सामान्य रूप प्रस्तुत करेंगे। कोई दिक्कत? उसके बाद चौथा है, आप शिक्षण कैसे करेंगे, मूर्त से, मूर्त से अमूर्त या स्थूल से सूक्ष्म की ओर, यही ना है। अब कहता है कि आप बच्चा पहले क्या करता है, जो उसके सामने चीजें रखी रहती है उस पर ज्यादा ध्यान देता है। तो सबसे पहले बच्चा अपने सामने रखी हुई वस्तुएं पर ध्यान केंद्रित करता है, उसके बाद उनको हटाने पर भी ध्यान केंद्रित कर सकता है। मान लीजिए कि ये मार्कर है, हमको मार्कर के बारे में बताना है, तो सबसे पहले हमने क्या किया, मार्कर को दिखाया, मार्कर के बारे में जानकारी दिया, मूर्त है, और तब हटा भी देंगे और मार्कर के बारे में अगर इसको जानकारी देंगे तो बच्चा आसानी से समझ जाएगा, नहीं समझ जाएगा। तो कहता है कि बच्चा उन चीजों के ऊपर तार्किक रूप से नहीं सोच सकता जो उस, उसने पहले नहीं देखी है। क्या मान लीजिए कि एक चौदह साल के बच्चे का शादी किया जाता है, तो क्या वह शादी के बारे में जानता है क्या? कुछ नहीं जानता है। वो तो एक जानता है कि चलो ऐसे ही गुड्डा गुड्डी का खेल होता है, वैसे ही शादी हो गया, लोग बच्चे कर भी लेते हैं, नहीं, लेकिन बाद में पता चलता है उसके, नहीं। तो अतः पहले बच्चे को वस्तु दिखानी चाहिए और बाद में उसको क्या कर देना चाहिए, हटाकर उन पर ध्यान केंद्रित करने के लिए बोलना चाहिए। करेक्ट। तो ध्यान दीजिए, तो सबसे पहले क्या कीजिएगा, सामने वस्तु को, सामने सामग्री को क्या कीजिएगा, रख कर बाद में, बाद में क्या कीजिएगा, बाद में हटाकर समझाएंगे उसको बच्चे को, नहीं। तो ये ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले मूर्त से अमूर्त, आपका सबसे पहले सामने रख के एग्जाम्पल आप देखते हैं, क्वेश्चन में भी आप देखते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अवलोकन करते हैं। पहले अवलोकन, अवलोकन में क्या करते हैं, जैसे आधा का कंसेप्ट आपको समझाना होता है तो कैसे समझाते हैं, सबसे पहले आप किसी भी चीज को आधा भाग में काट कर दिखाते हैं, मूर्त कर लेते हैं। जब काट के दिखाते हैं तब क्या करते हैं, उसके बाद अवलोकन करवाते कि देखो, देखा, पहले का हम लोग क्या किए, उसको मूर्त रूप दिखाए, तब अवलोकन करवाए। अवलोकन जब हो गया तब हम लोग क्या करेंगे, उसका आधा का,
आधा का चित्र बाद में सबसे लास्ट में।
आधा का, आधा का चित्र अभी नहीं दिखाएंगे, आधा उसको,
मिलान करना है।
आधा का चित्र तो लास्ट में दिखाएंगे, नहीं उसके पहले क्या कीजिएगा, तीन नंबर,
ठोस वस्तु द्वारा। पहले उसका वर्णन करेंगे उसके बाद।
हाँ हाँ उसके बाद वर्णन कीजिएगा ठोस के बारे में, लास्ट में पिक्चर दिखा देते हैं कि देखो ये आधा है, नहीं। तो इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। तो मूर्त से अमूर्त की ओर या स्थूल से सूक्ष्म की ओर हम लोगों का शिक्षण चलता है। स्थूल मतलब समझ रहे हैं ना, सबसे पहले पूरे चीजों को दिखाइए, पूरा चीजों को दिखाइए, तब छोटी छोटी नहीं।
बड़ा।
आप जैसे सेव दिखाना है, सेव के बारे में बताना है तो पहले क्या कीजिएगा, पूरा सेव दिखाइएगा और धीरे धीरे फिर क्या कीजिएगा, काट के अंदर का पार्ट्स दिखाएंगे, हर चीज को वर्णन करेंगे। अब आइए अगला है पूर्ण से अंश की ओर, पूर्ण से अंश की ओर।
अब पूर्ण से अंश की ओर में क्या कीजिएगा आप, आप ही बताइए। इसमें होता है अध्यापक को पहले पूरे भाग की जानकारी देनी चाहिए और बाद में उसके छोटे छोटे भाग की जानकारी देनी चाहिए। जैसे पहले गाड़ी के बारे में फिर उसके भागों के बारे में बताएंगे। तो पूर्ण से अंश की ओर में क्या कीजिएगा, अध्यापक को पहले क्या करना होगा, पूरे भाग की जानकारी देना होगा, नहीं बाद में, बाद में छोटी छोटी क्या करना चाहिए, छोटी छोटी भागों की जानकारी। तो ये आपका हो जाएगा कौन सा चीज, कौन सा, पूर्ण से अंश की ओर हो जाएगा। अगला, अगला पॉइंट है अनिश्चितता से, अनिश्चितता से निश्चितता की ओर। इसमें क्या कीजिएगा, बच्चा किसी भी नए संप्रत्यय को लेकर हमेशा भ्रांति में रहता है। बच्चे की भ्रांति को ध्यान में रखकर उसको ज्ञान देना चाहिए ताकि वह उसके प्रति क्या हो जाए, निश्चित हो जाए। कोई भी नया चीज आप लेकर आते हो तो भ्रांति में रहता है, तो बच्चे की भ्रांति को ध्यान में रखकर ज्ञान देना चाहिए। बच्चे को क्या करना चाहिए, जो भ्रांति है ऐसा ना पढ़ा दीजिए क्या उस गड़बड़े हो जाए। बच्चा अनिश्चितता में किसी भी ज्ञान को लेकर, आप डायरेक्ट ए प्लस बी का होल स्क्वायर बताएगा तो बच्चा समझेगा। तो सबसे पहले वो अनिश्चितता है उसको हम लोग किसमें बदलेंगे, निश्चितता में बताएंगे, तब होगा। उसके बाद और तरीका, सबसे इंपॉर्टेंट तरीका तो यह है, सातवां नंबर, बाल केंद्रित के अनुसार, बाल केंद्रित अनुसार। इसमें क्या कीजिएगा, तो अध्यापक को बाल केंद्रित शिक्षा को ध्यान में रखकर शिक्षा देनी चाहिए। बच्चों के अनुभूतियों, व्यवहार और रुचियों को ध्यान में रखकर शिक्षा देना चाहिए। बच्चा के रुचि देखिए, बच्चा का व्यवहार देखिए, बच्चे का अनुभूति देखिए, तभी कीजिएगा। नहीं। और एक होता है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। आठवां पॉइंट है विश्लेषण से संश्लेषण की ओर। विश्लेषण संश्लेषण में क्या कीजिएगा आप लोग, तो जब हम किसी कविता का अनुवाद करते हैं तो एक एक शब्द को तोड़ तोड़ कर लिखते हैं, और जब हम उसका निष्कर्ष देते हैं तो पूरी कविता को क्या बताते हैं, निचोड़ बताते हैं। पहले कविता का एक एक शब्द का विवरण देते हैं और लास्ट में क्या करते हैं, पूरे कविता का एक निचोड़ आप पेश कर देते हैं, यही ना करते हैं। और लास्ट जो टीचिंग मटेरियल मैं आपको बता रहा हूँ, सॉरी शिक्षण सूत्र बता रहा हूँ, टीचिंग फार्मूला जो है आपका, टीचिंग रूल्स जिसको आप कहते हैं, वह है आपका नाइन नंबर, और वह कहता है मनोविज्ञान से तार्किक की ओर, मनोविज्ञान से तार्किक की ओर। किसकी ओर? मनोविज्ञान से तार्किक की ओर। ये क्या है? इसमें कहता है कि पहले अध्यापक को मनोविज्ञान तरीके से बच्चे को तैयार करना चाहिए और उसको पढ़ाई करनी है। अगर वह मनोविज्ञान आधार बनाकर पढ़ेगा तो रुचि के साथ पढ़ता हुआ तर्क प्रस्तुत कर सकता है। मनोविज्ञान के अनुसार मतलब क्या होता है? बच्चे के व्यवहार के अनुसार, बच्चे के व्यवहार को देखना है, बच्चे को अनुभूति को देखना है, बच्चे को रुचि को देखना है और मनोविज्ञान से तर्क की ओर ले जाएँगे। नहीं, सबसे पहले उसको परखेंगे, पहले उसको जानेंगे, उसको समझेंगे और तब हम तार्किकता की ओर जाएँगे, तब उसको कंसेप्चुअल की ओर जाएँगे। नहीं तो ये है आपका शिक्षण सूत्र, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं। तो देखते हैं हम लोग अब शिक्षण की विशेषताएँ कुछ जानते हैं कि आखिर ये जो Teaching है उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Teaching, शिक्षण की विशेषताएँ। सबसे पहले समझिए, जो शिक्षण की प्रक्रिया होती है वह कैसी प्रक्रिया होती है? एक सामाजिक प्रक्रिया होती है। तो ध्यान दीजिएगा, शिक्षण एक भाषाई प्रक्रिया है। शिक्षण कैसी प्रक्रिया है? एक भाषाई प्रक्रिया है। और शिक्षण एक अंतःक्रिया है जिसमें शिक्षक और किसके बच्चा के बीच में एक अंतःक्रिया होती है। शिक्षण एक कला है ना, एक कला है जो सबके पास नहीं होती है। शिक्षण एक विकास की प्रक्रिया है और शिक्षण एक त्रिध्रुवीय है, ट्राइपोलर है। कौन कहा है कि शिक्षा जो एक ट्राइपोलर है? जॉन डेवी नहीं, जिसमें कौन कौन आते हैं? शिक्षक और बालक और पाठचर्या। तो शिक्षण की विशेषता में देखिए, पहला, सबसे पहला कि शिक्षण एक सामाजिक प्रक्रिया है। सामाजिक प्रक्रिया का मतलब क्या है? बच्चा कहाँ से सीखता है? समाज से सीखता है। यानी जो यह Teaching है वह हमारी समाज में होने वाली प्रक्रिया है जिसे बच्चे जो है से वह कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। उसके बाद जो शिक्षण होता है एक भाषाई प्रक्रिया है, यानी यह प्रक्रिया किसके माध्यम से होती है? भाषा के माध्यम से। अगर आपका हिंदी का माहौल है तो हिंदी भाषा में आप उस विषय को सीखते हैं, इंग्लिश हो तो इंग्लिश में, नहीं, जिस प्रकार का भाषा होता है उसी प्रकार का शिक्षण प्रक्रिया चलती है। और शिक्षण जो होता है यह एक कैसी प्रक्रिया है? तो शिक्षण एक अंतःक्रिया है जिसमें शिक्षक एवं बालक के बीच में पारस्परिक अंतःक्रिया के माध्यम से चलती है। यानी शिक्षक एक अंतःक्रिया, शिक्षण जो है एक कैसी है? अंतःक्रिया है।
शिक्षण सर
और शिक्षण, हाँ हर जगह पे की जाती है शिक्षण, तो सार्वभौमिक प्रक्रिया भी है। और शिक्षण एक कला है, सबसे बड़ी बात है यह एक आर्ट है। नहीं, ज्ञान आपके पास कितना यह मायने नहीं रखता है, मायने यह रखता है कि आप उस ज्ञान को किस रूप में आदान प्रदान करते, यह एक बहुत बड़ी चीज होती है। नहीं, शिक्षक बनना आसान काम नहीं होता, ज्ञानी बनना आसान है, लेकिन एक शिक्षक बनना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन एक अच्छा शिक्षक, नाम का नहीं। शिक्षण क्या है? तो शिक्षण एक विकास की प्रक्रिया है, नहीं, एक विकास की प्रक्रिया है। बच्चे का जो विकास होता है किस तरीके से होता है यह डिपेंड करता है उसके शिक्षण प्रक्रिया पर। नहीं, और शिक्षण प्रक्रिया सही है तो आपको सफल होने की उम्मीद लगभग हो जाती है, लगभग समाप्त हो जाती है। और अगर आप में शिक्षण का कला नहीं है तो आपके विकास की प्रक्रिया भी क्या हो जाएगा, रुकावट से महसूस करेगा। तो एक विकास की प्रक्रिया है। और जॉन डिवी कहते हैं कि शिक्षण जो होता है, कौन होता है? शिक्षण जो होता है एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? त्रिध्रुवीय प्रक्रिया, यानी तीन ध्रुवों पर चलने वाले, त्रिकोणीय जिसको आप कह सकते हैं, जहां पे कौन-कौन होते हैं, तो एक जगह पे जहां पे शिक्षक, बालक और पाठचर्या, या इसी को वातावरण भी कुछ लोग बोल देते हैं, नहीं, तो इन सब चीजों का भी ख्याल रखिएगा। ओके, पहले स्क्रीनशॉट लीजिए तो हम फिर बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, अब हम लोग जानने का प्रयास करते हैं माइक्रो Teaching के बारे में। माइक्रो Teaching जिसे हम लोग क्या कहते हैं, सूक्ष्म शिक्षण के नाम से जानते हैं। सूक्ष्म शिक्षण। अब सवाल आता है कि सूक्ष्म शिक्षण क्या होता है। देखिए, माइक्रो Teaching जो होता है शिक्षक बनने से पहले का शिक्षक होता है, नहीं, यानी आप टीचर बनके जो एक प्रकार से जो रोल अदा करेंगे वह अपने नहीं क्लास साथी के साथ, आपका जो जैसे आपके साथ जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, आपके जो दोस्त हैं, आपके जो क्लास साथी हैं, उनके साथ आप क्या करते हैं, एक स्टूडेंट और एक आप टीचर के रूप में पेश आते हैं, नहीं। और ये जो होता है माइक्रो Teaching वह छोटे लेवल पर होता है और करीब करीब कितने मिनट का होता है, 36 मिनट का होता है। और कितने चक्रों में एक समाप्त होता है, तो ये कुल 5 चक्रों में समाप्त होता है, जिसमें एक चक्र को शामिल नहीं किया जाता है। कौन? शिक्षण सत्र को, नहीं।
नहीं, प्लानिंग को नहीं किया जाता है। ऐसे होता है छह चक्रों में, लेकिन टाइम हम लोग जोड़ते कितने का? पाँच का ही जोड़ते हैं। जो योजना बनाते हैं ना उसको हम लोग क्या कर देते हैं? छोड़ देते हैं। अब आइए एनसीटी के अनुसार सूक्ष्म शिक्षण जो होते हैं इसका चक्र होता है ना। सूक्ष्म शिक्षण जो चक्र है उसको देखते कैसे चलता है। तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, एक प्लानिंग बनाते हैं। पहले क्या करते हैं? प्लानिंग यानी योजना बनाते हैं। योजना बनाने के बाद आप क्या करते हैं? आप एक टीचिंग सेशन चलाते हैं। क्या चलाते हैं? शिक्षण सत्र चलाते हैं। कितने देर का चलता है? छह मिनट का शिक्षण सत्र। माने आप अपने क्लास में जो होते हैं आपके साथ जो पढ़ते हैं उसी पर के, के सामने क्या करते हैं आप? अपने योजना के अनुसार आप उसको पढ़ाते हैं छह मिनट का शिक्षण सत्र। उसके बाद क्या होता है, जब शिक्षण सत्र हो जाता है तो उसके बाद आप प्रति पुष्टि करते, फीडबैक सेशन चलाते हैं, प्रति पुष्टि सत्र चलाते हैं। यह भी कितने मिनट का चलता है? छह मिनट का चलता है। अब यहाँ पे समझिए, अब यहाँ पे फीडबैक भी आपको दे दिया कि आपने जो पढ़ाया कैसा पढ़ाया। उसके बाद फिर क्या करते हैं, रीप्लान सेशन। आप फिर से क्या करते हैं, पुनर्योजना सत्र चलाते हैं। यह करीब करीब क्या मिनट का हो जाता है? बारह मिनट का। उसके बाद फिर क्या कीजिएगा, इसके बाद आप फिर से पुनः अध्यापन सत्र रीटीच सेशन चलाते हैं। पुनः कह सकते हैं अध्यापन सत्र चलाते हैं। ये कितने मिनट का चलेगा? छह मिनट का चलेगा, नहीं छह मिनट का। और उसके बाद क्या होगा, एक बार फिर से आप पुनः प्रतिपुष्टि करिएगा, पुनः री, आप कह सकते हैं कि री फीडबैक सेशन चलाएंगे, पुनः प्रति पुष्टि सत्र चलाएंगे। और यह कितने देर का होगा, यह भी लगभग छह मिनट का होगा। और फिर से वहीं पर आ जाएंगे प्लानिंग पर। तो कितने चक्र इसमें चला, एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन हम इसको काउंट नहीं करते। क्या इसका समय को हम लोग काउंट किया? तो प्लानिंग जो बनाते हैं शुरुआत में उसको छोड़ देते हैं। तो सब देखिए छः छः मिनट का है, केवल पुनर्योजना सत्र जो होता है वह आपका बारह मिनट का चलता है। याद रखिएगा, पूछेगा सभी सत्र छः छः मिनट का चलता है और किसका समय काउंटिंग नहीं किया जाता है, तो योजना का प्लानिंग बनाते उसका हम लोग काउंट नहीं करते। और कौन सा एक योजना सत्र होता है जिसमें बारह मिनट का समय लगता है, तो पुनर्योजना। तो सिंपल सी बात है, पहले आपने प्लानिंग बनाया, टीचिंग सेशन लगाया, फीडबैक टीचिंग सेशन लगाया, फीडबैक सेशन लगाया, फिर आपने क्या किया, री प्लानिंग सेशन लगाया, उसके बाद फिर री टीचिंग सेशन लगाया, और लास्ट में फिर कर, क्या कर दिए, री फीडबैक सेशन लगाए। और इस तरीके से आपका सूक्ष्म शिक्षण का जो सत्र होता हुआ क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। और जिसमें कितने समय लग गए कुल, तो कुल समय आपका लग गया 36 मिनट का। यानी याद रखिएगा कि शिक्षक बनने से पहले का यह शिक्षक है, अभी टीचर बना नहीं है लेकिन उसके पहले का यह शिक्षक होता है। और इसमें हम छोटे से ग्रुप में लगभग कितने स्टूडेंट को इसमें शामिल करते हैं, छोटे समूह होता है, मुश्किल से 15 से 20 नहीं इसके आसपास रहता है, 30 से नजदीक ही कर किया जाता है। अगर जितना छोटा उतना ज्यादा अच्छा है, नहीं। और इस तरीके से इस सेशन को कंप्लीट कर देते हैं और हम लोग टीचर बनने का एक जो क्रम होता है उसको हम लोग पूरा कर लेते हैं। करेक्ट है ना आपका है। तो इस तरीके से माइक्रो टीचिंग आपका क्या हो गया, समाप्त हो गया। जो क्वेश्चन इसे डाला जाएगा उस पर आप लोग क्या रखेगा, ध्यान रखिएगा, नहीं। तो ये था हमारा एक चैप्टर जिसका नाम था Teaching and learning. तो लर्निंग के बारे में भी कुछ जानकारी अगले वीडियो में मैं देने का प्रयास करूंगा। ओके, तो तब तक अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर कीजिए ताकि सभी के पास यह पहुंच सके। और चूंकि जो तैयारियां होती है वह शुरुआत से ही की जाती है, नहीं इन्हें से एग्जाम आ रहा है तो आप फॉर्म फिलअप किए तो उसके बाद तैयारी करना शुरू करें। तो एक संपूर्ण तैयारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लिंक को शेयर कीजिए और बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तब तक जहां भी रहे खुशहाल रहे। Thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत।